हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं suzlon energy इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर टू एफ वाई ट्वेंटी थ्री का रिजल्ट आ चुका है सामने। तो कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। suzlon energy की बात करिए तो इस कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स है results के अंदर करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर results को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर one thousand four hundred forty two point five eight crore rupees का कंपनी का टोटल इनकम है। जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में एक अच्छी तेजी देखने को मिल जाती है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर एक्सपेंस की बात करें तो अलग अलग चीज़ों के अंदर बहुत सारे एक्सपेंस है। ज़्यादातर जो इस कंपनी का एक्सपेंस है वो सर्विस कॉस्ट के अंदर जाता है, रॉ मटेरियल कॉस्ट के अंदर एंड कंपोनेंट कॉस्ट के अंदर। कंपनी के टोटल एक्सपेंस की बात करें तो यार one hundred forty sorry one thousand four hundred twenty seven point eighty four crore rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस देखने को मिलता है। जैसे कंपनी की इनकम बढ़ी है वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर से नेट प्रॉफिट की बात करें, टैक्स एंड एक्सपेंस आइटम काटने के बाद कंपनी के पास नेट प्रॉफिट बच रहा है fifty six point forty seven crore rupees का। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के नेट प्रॉफिट में मैसिव गिरावट आई है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आ जाता है। लॉस कंपनी से, लॉस मेकिंग कंपनी से प्रॉफिटेबल आती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर अर्निंग पर शेयर की बात करें ईपीएस की तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स रुपीज़ का कंपनी का ईपीएस देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर बढ़ा है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कम होता हुआ नजर आ जाता है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कंपनी के शेयर में करना क्या चाहिए। देखो कंपनी यहाँ पर हम देखने जाए तो यार कंपनी का शेयर यहाँ पर से फंडामेंटल तो भाई दूर दूर तक इस कंपनी के अच्छे नहीं है। कंपनी का जितना मार्केट कैप है ना उससे यहाँ पर से तीन से चार गुना या पाँच गुना भी मान लो यार इस कंपनी के ऊपर कर्जा है, ठीक है। तो यार ये कंपनी की तो भाई वाट लग चुकी है ऑलरेडी। यहाँ पर हम बात करें इस कंपनी के अंदर आप लोगों को यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना है, खरीदारी करनी है तो यार चलो बहुत ज़्यादा यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने का मूड हो रहा है तो यार पाँच रुपये, साठ रुपये का, साठ पैसे का लेवल और चार रुपये का लेवल, ये दोनों ही एक अच्छे सपोर्ट है जहाँ पर खरीदारी करके चल सकते हो। मैं पर्सनली आप लोगों को, हमारे व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर को इस कंपनी से दूर रहने का ही सजेशन दूंगा। चलो मान लेते हैं यार किसी को बहुत ज़्यादा रिस्की इन्वेस्टमेंट करना है और पैसा लगाना है, मिलेगा तो बहुत पैसा मिलेगा और जाएगा तो यार मतलब पैसा चला जाएगा जो भी लगा है वो। ऐसा आप लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो इस कंपनी के अंदर एक दो हज़ार रुपये लगा सकते हो यार, उससे ज़्यादा जो अमाउंट है वो इस कंपनी के अंदर मत लगाना। पैसा फंसेगा ना तब आप लोगों को शायद यहाँ पर से बहुत ज़्यादा दुख होगा। जब पैसा मिलेगा तो यार चलो यहाँ पर से बहुत ज़्यादा खुशी नहीं होगी, पर जाएगा ना तो यार बहुत ज़्यादा दुख होगा। तो मेरा यहाँ पर से सजेशन यही रहेगा हमारे व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर को कि इस कंपनी से दूर रहो। जो प्रॉफिट में हो तो प्रॉफिट को बुक करने में देरी मत करो। प्रॉफिट बुक करना है तो आप लोग यहाँ पर नाइन, नौ रुपये पचास पैसे का लेवल, दस रुपये सत्तर रुपये का लेवल, दस रुपये सत्तर पैसे का लेवल और बारह रुपये दस पैसे का लेवल, ये सभी लेवल्स के ऊपर कंपनी के शेयर में बिकवाली करके चल सकते हो, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय, लव, गुड बाय। फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.